सब्सक्राइब कीजिए know in short channel को और क्लिक कीजिए बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारी लेटेस्ट videos का नोटिफिकेशन सबसे पहले।
Hello friends, welcome back to my channel. आज का मेरा टॉपिक है private IP addresses. इस वीडियो को मैंने जितना हो सके उतना सिंपल किया है ताकि आप सभी लोगों को private IP addresses के बारे में बता पाऊँ और इजीली आप लोग उसको समझ पाए। तो चलिए without wasting any time let's get started. तो सबसे पहले बात करते हैं कि आईपी एड्रेसेस क्या है। जैसे कि मैंने अपने पिछले videos में बताया है कि एक नेटवर्क में हर एक डिवाइस का एक यूनिक IP address रहता है। मतलब अगर मैंने अपने लैपटॉप को या फिर मोबाइल को किसी एक नेटवर्क से कनेक्ट किया है तो उस नेटवर्क में इन दोनों डिवाइसेस को एक यूनिक IP address दिया जाएगा और उसी के द्वारा इन दोनों डिवाइसेस का आइडेंटिफिकेशन होगा। अभी बात करते हैं कि private and public IP addresses क्या है। Let's say आपके घर में जो राउटर है उसमें आपने अपने लैपटॉप को, मोबाइल को, अपने टीवी को या फिर प्रिंटर को कनेक्ट करके रखा हुआ है। तो इन सारे डिवाइसेस को कनेक्ट करके जो आपने लोकली नेटवर्क क्रिएट किया है उसको बोला जाएगा private network, और उस नेटवर्क में जो डिवाइसेस के IP address होंगे वही होंगे आपके private IP addresses. जो private IP addresses होंगे वो इंटरनेट के साथ इंटरेक्ट नहीं कर सकता है। इंटरनेट के एक्सेस के लिए आपको एक public IP address की जरूरत पड़ता है। तो अभी आपके मन में क्वेरी आ रहा होगा, अगर मेरे डिवाइस में private IP address है तो कैसे मैं अपने डिवाइस में वेब पेज को देख पाता हूँ, क्योंकि मैंने अभी बोला कि आपको अगर इंटरनेट से इंटरनेट करना होगा तो आपको एक public IP address की जरूरत पड़ता है। तो इसका बैकएंड का प्रोसेस इस तरह से होता है, आप अगर किसी वेब पेज का रिक्वेस्ट करते हो तो वो रिक्वेस्ट पहले आपके राउटर के पास जाएगा और राउटर के पास आपके ISP मतलब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का एक public IP address रहेगा और जिसके थ्रू से वो इंटरनेट के साथ इंटरेक्ट करेगा और वो वेब पेज आपको अवेलेबल कराएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि IANA मतलब इंटरनेट असाइन नंबर्स अथॉरिटी, जो कि US का एक ऑर्गेनाइजेशन है, वही सारे IP address को ओवरसी करता है, डिफरेंट गाइडलाइंस इशू करता है। उसके हिसाब से private IP addresses का जो बैंड है वो है, पहला है 10.0.0.0 to 10.255.255.255, जो कि 16 मिलियन IP addresses provide करता है। सेकेंड बैंड है 172.16.0.0 to 172.31.255.255, जो कि 1 मिलियन IP address provide करता है। एंड थर्ड है जो कि जनरली हम लोग अपने घर में या फिर ऑफिस में यूज करते हैं, वो है 192.168.0.0 to 192.168.255.255, जो कि 65,000 IP addresses provide करता है। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो private IP address होता है वो एक ही समय में आप अलग अलग डिवाइसेस को दे सकते हो, अनलेस एंड अनटिल वो दोनों डिवाइस सेम नेटवर्क से बिलोंग करता है। मतलब let's say अगर आपके घर में अगर आपका लैपटॉप अपने अपने राउटर में कनेक्ट करके रखा है और उसका अगर IP address है 192.168.0.2 और सपोज आपने ऑफिस में देखा होगा कि ऑफिस का कोई लैपटॉप या पीसी है उसका भी सेम IP address है, तो ये पॉसिबल इस तरह से है कि दोनों नेटवर्क अलग है। मतलब आपका घर का नेटवर्क एंड ऑफिस का नेटवर्क दोनों अलग है, दोनों के बीच में डायरेक्टली कोई कॉन्टैक्ट या इंटरेक्शन नहीं है। अगर दोनों नेटवर्क अगर एक दूसरे से कनेक्ट करना चाहता है तो आपको थ्रू राउटर करना होगा जो कि public IP address का यूज़ करता है। तो private IP addresses के बारे में बस इतना ही। आशा करता हूं कि इस वीडियो से आप private IP addresses के बारे में कुछ सीख पाए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर इस वीडियो को आपने पसंद किया है तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीन के ऊपर दिए जाने वाले चैनल आइकन को क्लिक करें। अपने सुझाव मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और मैं मिलता हूं एक नए टेक वीडियो के साथ मेरे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए stay safe and bye bye.